अनामिकास फूर्जरनी में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे टमाटर की चट्नी चट्नी बनाने के लिए हम एक बड़ा चमच तेल गरम करेंगे तेल गरम होने पर इसमें हम डालेंगे आधा चमच जीरा दो से तीन लाल मिर्च आप तीखे पन के अनुसार कम जादा डा जालेगा एक चमच कटा हुआ या कसा हुआ अध्रक कुछ कड़ी पत्ते और इसे हम लाल मिर्च फूलने तक भून लेंगे यह देखिए लाल मिर्च भून चुकी है अब इसमें हम डालेंगे आधा किलो कटा हुआ टमाटो एक छोटा तुकड़ा इमली का और इसे हम धीमी इसे मध्यम आजक पर पकाइँगे इसे हम बीच-बीच में मिलाएंगे ताके यह नीचे लगे ना टमाटर गलने तक हमें पकाना है यह दीके टमाटर गल चुके है टमाटर गलने पर हम गैस बंद कर दिंगे और इसमें डालेंगे स्वाद 국민 सार नमक इसे थंदा होने के बा चटनी के तड़के के लिए हम एक चमच तेल गरम करेंगे, तेल गरम होने पर इसमें हम डालेंगे राई, राई तड़के में पर इसमें हम डालेंगे जीरा, थोड़े कड़ी पत्ते, और इसे मिलाकर चटनी पर डाल देंगे हम, ये देखिए हमारी स्वादिष्ट चटपट की चटनी तयार है धन्यवाद